लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।
हाँ बिल्कुल, देखिए लोकसभा चुनाव का बिगुल बजा हुआ है। हरियाणा में भी दस की दस सीटों पर सभी राजनीतिक दल अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं, लेकिन बीजेपी ने सबसे पहले दस की दस सीट के ऊपर उम्मीदवार जो हैं वो उतार दिए। बाकी जो दल हैं उनके सभी दस सीटों पर चेहरे आ, सामने आना बाकी है। एलएसपी बीएसपी जो गठबंधन है उन्होंने भी अपने उम्मीदवार उतारे हैं, लेकिन बीजेपी हरियाणा के अध्यक्ष सुभाष बराला मेरे साथ हैं। बराला साहब, जींद उपचुनाव था तब भी सबसे पहले आपने अपना जो उम्मीदवार था आपका बीजेपी का लोगों के सामने रख दिया था, और अब आपने दस सीटों पर चेहरे जो हैं वो बीजेपी के आप सभी के सामने रख दिए हैं। क्या कहेंगे इस पूरे समीकरण को देखते हुए?
देखिए, हमारी पार्टी जो पार्टी की है, संगठनात्मक और चुनावी तैयारी वो हमने बहुत पहले से शुरू कर रखी थी। और जैसे आपने ही कहा कि जींद में हमने लीड ली थी, जींद में लीड ली थी तो जींद चुनाव में भी हम लोग लीड ली हमने। और इसी प्रकार से हमने चुनाव में इस जो लोकसभा का ये चुनाव है इस पे प्रत्याशी घोषित करने में जो लीड ली है, इस लीड के आधार पर ही जनता ये बात देख रही है कि किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी का आत्मविश्वास पूरी तरह से लबरेज हैं हम आत्मविश्वास से। और जनता मुझे लगता है कि इस आत्मविश्वास के आधार पे हमारी तैयारियों के हिसाब से और हमने जो हरियाणा प्रदेश में का काम किया है, हरियाणा प्रदेश में जो वातावरण दिया है, साफ सुथरा वातावरण हरियाणा प्रदेश में हमने दिया है और देश में मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार कल्याणकारी चली है, इसके आधार पर हरियाणा में 10 की 10 सीटों पर जीत की लीड भी भारतीय जनता पार्टी लेने वाली है।
बराला साहब, आपने दस के दस जो उम्मीदवार उतारे हैं उसमें रोहतक की लोकसभा सीट के ऊपर जो आपके उम्मीदवार हैं अरविंद शर्मा, जब वो आपकी पार्टी में शामिल हुए थे तो चर्चा थी करनाल से या फिर सोनीपत से वो आपकी पार्टी के उम्मीदवार हो सकते हैं, लेकिन रोहतक में अरविंद शर्मा को उतारने के पीछे क्या रणनीति है सर बीजेपी की?
देखिए, हर पार्टी की अपनी एक रणनीति होती है और रणनीति का खुलासा कभी मैदान के अंदर होता नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ठीक प्रकार से एक एक सीट जीत करके नरेंद्र मोदी जी दोबारा से प्रधानमंत्री कैसे बने, इस बात की तैयारी में है। और मैं एक बात कह सकता हूं कि जैसे उम्मीदवार सबसे पहले घोषित हुए और जिस प्रकार के उम्मीदवार घोषित किए और हमारे उम्मीदवार घोषित होने के बाद विपक्ष में जिस प्रकार की बेचैनी है, जिस प्रकार की हड़बड़ाहट है, उसके आधार पर ये निश्चित है कि भारतीय जनता पार्टी के सब 10 लोकसभा सीटों के उम्मीदवार जीतने वाले हैं।
आपने 10 के 10 जो उम्मीदवार उतारे हैं, तमाम समीकरणों को आपने ध्यान में रखा है, चाहे वो क्षेत्र के हिसाब से समीकरण हो या फिर जातीय समीकरण हो, सामाजिक समीकरण हो। सोनीपत से भी आपके जो उम्मीदवार हैं वो रमेश कौशिक हैं, रोहतक से आपके उम्मीदवार अरविंद शर्मा है। ब्राह्मण समाज को आपने जो है वो तरजीह दी है, इसकी कोई खास वजह?
देखिए, हमने हर सीट के ऊपर कैसे हमारे उम्मीदवार जो जीत सकने वाले हैं, जनता से जुड़े हुए हैं, उनको उम्मीदवार बनाने का प्रयास हमारा जो था उसी के आधार पर हमने उम्मीदवारों की घोषणा की है। और निश्चित रूप से जब उम्मीदवार 10 के 10 मैदान में आ गए हैं भारतीय जनता पार्टी के हर क्षेत्र से, एक इस प्रकार का फीडबैक हमारे पास आ रहा है कि जनता ने, कार्यकर्ताओं ने तो पहले स्वीकार कर ही लिया होता है जब भारतीय जनता पार्टी घोषणा करती है, तो जनता ने भी हमारे सब उम्मीदवारों को पूरी तरह से स्वीकार किया और हाथों हाथ लिया है।
बराड़ साहब, हरियाणा कांग्रेस के अध्यक्ष अशोक तंवर और आपके बीच में कुछ ज़्यादा चुनाव प्रचार के दौरान स्नेह नजर आ रहा है, का, काफ़ी प्यार जो है वो आप दोनों एक दूसरे से दिखा रहे हैं, क्या वजह है? तंवर आपकी सिरसा लोकसभा जिसमें आपकी विधानसभा भी आती है, क्या कोई इस वजह से या किस तरह की ये आपकी जुबानी जंग चल रही है?
देखिए, ये जुबानी जंग तो वैसे तो एक सामान्य परिस्थितियों में रहती है, लेकिन अब क्योंकि कांग्रेस पार्टी को वैसे तो हरियाणा की जनता ने निपटाने का फैसला कर ही रखा है, इनकी पार्टी में भी इन लोगों को निपटाने वाले बहुत सारे बैठे हैं, कोई किसी को निपटाता है, कोई किसी को निपटाता है, इसलिए जब और कहीं कोई बात इनको कोई दिखती नहीं है तो कहीं न कहीं किसी के ऊपर व्यक्तिगत बातें करते ही हैं लोग ये। लेकिन जो लोग हैं सिरसा के लोग हैं, बहुत समझदार लोग हैं, एक एक बात को देखते हैं, बहुत बारीकी से देखते हैं। और इन्होंने ये भी देखा था कि ये लोग कैसे दिल्ली के अंदर भिड़े थे, उसके बाद बस में भी ये लोग इकट्ठे होकर के आए और ये टोहाना में शायद इन्होंने कुछ बात कही है, वहाँ पर मंच से ही कैसे एक दूसरे के विरोध में नारे लगे, ये मुझे लगता है उस सारी बातों को लोग भूल जाएं, इसलिए कहीं ना कहीं टिप्पणी मुझ पर करते हैं या भारतीय जनता पार्टी पर करते हैं। लेकिन लोगों ने तो शरेआम देखा ना कैसे इन्हीं की पार्टी के लोगों ने टोहाना में जब हुड्डा साहब ये बस यात्रा लेकर के गए थे, सारे नेता इनके शामिल थे, इनके प्रभारी भी शामिल थे, एक दूसरे को नीचा दिखाने का कैसे प्रयास इन लोगों ने किया।
कुमारी सैलजा का अंबाला में टिकट लेकर आने के बाद का बयान और दीपेंद्र सिंह हुड्डा का चुनाव प्रचार के दौरान जो है वो जिस तरीके का वो चुनाव प्रचार कर रहे हैं, कुमारी सैलजा का अंबाला में प्रचार और रोहतक में दीपेंद्र सिंह हुड्डा के प्रचार को हरियाणा बीजेपी किस नज़र से देखती है? बीजेपी हरियाणा के अध्यक्ष होने के नाते आप कहाँ पर देखते हैं इन दोनों नेताओं को?
देखिए, दीपेंद्र हुड्डा पूरी तरह से बेचैन है और बेचैनी साफ झलकती है। वो जिस प्रकार से उनकी बॉडी लैंग्वेज आप देखिए ना, उनको लगता है कि पहली बार वो जो गढ़ कभी कहते थे हुड्डा साहब का, जो पुराने समय से चला आ रहा है, वो ध्वस्त होने जा रहा है, इसकी बेचैनी है। और कुमारी शैलजा जो बहुत वरिष्ठ नेता हैं हरियाणा की राजनीति नहीं, देश की राजनीति की, सोनिया जी के बहुत नज़दीकी वो थी भी और हैं भी आज के दिन। जब इतना बड़ा नेता और कोई बहुत ज़्यादा उम्र भी अभी हम उनकी नहीं कह सकते, और वो कहते हैं कि ये मेरा आखिरी चुनाव है। अब कुमारी शैलजा ये बात कहे कि ये मेरा आखिरी चुनाव है, तो आप समझिए कि क्यों वो इस बात से घबराई हुई है। ये हार और जीत तो चलती रहती है, देश की जनता ने तो तय कर ही लिया है कि मोदी जी को दोबारा से प्रधानमंत्री बनाएंगे, लेकिन इतनी भी घबराहट क्यों है आप लोगों में कि आप पहले ही जनता के बीच में जाकर के संदेश दें कि वोट देनी है तो दे, मेरा तो आखिरी चुनाव है।
बराड़ साहब, बेमेल गठबंधनों का दौर जारी है और जो दल बदल करने वाले हैं उनका भी लगातार इधर से उधर होना जारी है। लेकिन आपने भी एक गठबंधन किया अकाली दल के साथ हरियाणा में। हरियाणा के हक के पानी के ऊपर पंजाब का जो है वो अपना एक कब्जा है और अकाली दल जो है वो इसके लिए एक बूंद पानी देने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में सर ऐसा बेमेल गठबंधन आपको करने की क्या जरूरत पड़ी?
देखिए, गठबंधन के लिए कोई एक मुद्दा होता नहीं है और जहाँ तक मैं एस वाई एल के मुद्दे की बात है, स्पष्ट करता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के लिए एस वाई एल का पहला पहले भी मुद्दा हमारे लिए अहम था और आज भी है। अकाली दल ने जो समर्थन हमें दिया है उसके कारण से हमारे इस संकल्प के ऊपर कि हरियाणा को एस वाई एल का पानी मिलना चाहिए, कोई असर नहीं पड़ने वाला है। कोई समर्थन लेने में या गठबंधन करने में बहुत सारे फैक्टर होते हैं। देश की सुरक्षा का है, देश की एकता अखंडता का है, देश में भाईचारे की मिसाल को कायम रखना है। और आप देखेंगे कि अकाली दल बादल के साथ भारतीय जनता पार्टी के बहुत सालों साल पुराने रिश्ते हैं और वो इस रिश्ते को बहुत अच्छी प्रकार से निभाते आए हैं। लेकिन एस वाई एल का जो मुद्दा है वो भारतीय जनता पार्टी कहीं कोई उसको कमजोर नहीं पड़ने देना चाहती किसी भी सूरत में।
आम आदमी पार्टी के साथ हरियाणा में जेजेपी का गठबंधन हुआ है और अभी पीसी चाको के साथ अरविंद केजरीवाल की एक मुलाकात अभी हुई है, पंद्रह बीस मिनट पहले वो मुलाकात खत्म हुई है। संकेत ऐसे हैं कि उनका कांग्रेस के साथ गठबंधन दिल्ली में भी हो सकता है, ऐसी अभी संभावनाएं लग रही है। और आम आदमी पार्टी ने हरियाणा में जेजेपी के साथ गठबंधन किया है। ऐसे में कांग्रेस के साथ अगर आम आदमी पार्टी दिल्ली में गठबंधन करती है और हरियाणा में जेजेपी के साथ आम आदमी पार्टी का गठबंधन है, जबकि जेजेपी तो कांग्रेस का विरोध करती रही है।
देखिए, आप एक बात देखेंगे कि बहुत दिन पहले केजरीवाल साहब या उनकी पार्टी के नेता की तरफ से कोई इस प्रकार की स्टेटमेंट आई थी, इसको कई हफ्ते शायद इस बात को हो गए, और उन्होंने कहा था कि हम लोग कांग्रेस, जेजेपी और आम आदमी पार्टी अगर हरियाणा प्रदेश में आ जाएं तो कुछ कर सकते हैं, वरना भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में दस की दस सीटें जीतेगी। ये बात मैंने नहीं, ये उन्हीं लोगों ने कही और जेजेपी की नेता नैना चौटाला ने इस बात को फिर दोहराया था। हरियाणा की जनता ने भी देखा था, उन्होंने इस बात की भी स्वीकृति प्रदान की थी मीडिया के सामने। तो इसका मतलब क्या है कि जो पार्टी अरविंद केजरीवाल साहब भ्रष्टाचार की बात करते थकते नहीं थे, आज भ्रष्टाचारियों के साथ गले मिलने जा रहे हैं। केवल इस बात को लेकर के एक साफ सुथरी सरकार, भ्रष्टाचार मुक्त सरकार, वास्तव में लोकतांत्रिक मूल्यों को जिस सरकार ने स्थापित किया, चाहे वो देश के अंदर चाहे प्रदेश के अंदर, उसके खिलाफ बेमेल गठबंधन करके केवल और केवल भ्रष्टाचारियों को जिताने के लिए, इसका मतलब क्या है, ये जनता समझती है।
राणा जी, हिसार से आपने आईएएस बृजेंद्र सिंह को टिकट दिया है और उस सीट के ऊपर आपकी चर्चाएं थी दावेदारी को लेकर, तो उनका नाम जब सामने आया तो कोई किसी तरीके का आपको हैरानी परेशानी तो नहीं हुई?
देखिए, मेरा नाम कहीं किसी भी प्रकार का मैंने कभी टिकट की दावेदारी प्रस्तुत नहीं की। कहीं न कहीं मीडिया में और किस प्रकार से चर्चा में आए आप सब लोगों के सामने है। मेरी जिम्मेवारी है हरियाणा प्रदेश की दस की दस लोकसभा सीटें किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी जीते।
और उसके लिए पूरी टीम को साथ लेकर के हर बीस हज़ार चार सौ पच्चीस बूथ जो हरियाणा प्रदेश में हर बूथ पे कैसे भारतीय जनता पार्टी लीड ले, ये मेरी प्राथमिकता। और जहाँ तक बृजेंद्र सिंह की बात है, बहुत अनुभवी व्यक्ति हैं और मैं उनका प्रोफाइल देख रहा था कि उन्होंने जब आईएएस की परीक्षा पास की थी तो शायद नौवां रैंक उन्होंने प्राप्त किया था। एक अच्छा अनुभव उनको, प्रशासनिक अनुभव है, साफ सुथरी उनकी छवि है, प्रशासनिक सेवाएं देते वक्त कहीं उनकी छवि के ऊपर कभी कोई उंगली नहीं उठी। मेरी पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व ने जो फैसला किया है हरियाणा के नेताओं से चर्चा करने के बाद, वो बहुत एक अच्छा फैसला है। और मैं एक बात कहता हूं कि बृजेंद्र सिंह हिसार लोकसभा से बड़े मार्जिन के साथ जीतने वाले हैं।
बराला जी, बड़े नेतृत्व की तरफ से किस तारीख को किसके आने का कार्यक्रम है और आपके जो उम्मीदवार हैं दस, इनका नामांकन की क्या प्रक्रिया रहने वाली है?
देखिए, नामांकन की जहां तक बात है, 19 और 20 तारीख को ज़्यादातर सीटों के ऊपर नामांकन होगा, बाकी कुछ सीटों पर आगे पीछे भी हो सकता है। और जहां तक नेताओं के कार्यक्रम की बात है, अमित शाह जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, 5 और 7 मई को उनकी तिथियां हमारे पास आई हैं। 5 से 7 जनसभाएं इन दो दिनों के अंदर हम लोग करा सकते हैं। देश के प्रधानमंत्री मोदी जी के की भी हमने 3 जनसभाओं की हमने डिमांड की हैं, वो 2 मिलती हैं, 3 मिलती हैं, 4 मिलती हैं। हमारा प्रयास रहेगा ज़्यादा से ज़्यादा मिले। इसके अलावा सुषमा स्वराज जी हरियाणा प्रदेश में आएंगी, राजनाथ जी आएंगे, नितिन गडकरी जी और ऐसे तमाम बड़े नेता हरियाणा प्रदेश में प्रचार करने के लिए आएंगे।
लोकतंत्र में वोट सबसे बड़ा अधिकार है। जनता टीवी के माध्यम से हरियाणा के सभी मतदाताओं से क्या अपील है आपकी?
देखिए, मैं तो एक अपील करना चाहूँगा कि सब मतदाता और उसमें से खास करके नव मतदाता जो पहली बार मतदान करेंगे, वो देश में गरीब के कल्याण के लिए और देश में जो एक तेज गति का विकास हो उसके लिए एक आधारभूत ढांचा मजबूत करने की दिशा में बड़े कदम देश के प्रधानमंत्री ने उठाए हैं, देश की सुरक्षा व्यवस्था को और मजबूत करने के लिए। और हरियाणा में जो पहली बार वास्तव में लोगों को ये एहसास हुआ है कि लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं हरियाणा में भी स्थापित हो सकती हैं, मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के नेतृत्व में सफल प्रयास हुआ है। इन प्रयासों को देखते हुए हरियाणा के मतदाता वोट करें।
तो ये हरियाणा बीजेपी के अध्यक्ष सुभाष बराला हमारे साथ थे, जिन्होंने ये दावा किया है कि 10 की 10 लोकसभा की सीट जो है वो हरियाणा में बीजेपी जीतेगी। साथ ही बराला ने ये भी कहा है कि रोहतक जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा का गढ़ माना जाता है, उस किले को इस बार ध्वस्त किया जाएगा। और ये दीपेंद्र सिंह हुड्डा के चुनाव प्रचार के दौरान उनकी बौखलाहट जो है वो अब सामने भी आने लगी है। और साथ ही बराला ने यह भी कहा है कि सभी उम्मीदवार जो हैं वो बड़े मार्जिन के साथ जो है वो जीत दर्ज करेंगे। जी।
लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।